हेलो दोस्तों, Amit Thinks यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम MySQL डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं Windows 10 पे। तो इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले डाउनलोड करते हैं MySQL। ब्राउज़र ओपन कीजिए, यहाँ पे लिखिए MySQL, एंटर प्रेस कीजिए। एंटर प्रेस करते ही देखिए mysql.com आ गई वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट है ये, क्लिक कीजिए। ये ओपन हो गया। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कीजिए, यहाँ से नीचे जाइए, यहाँ पे लिखा MySQL Community Downloads, यही चाहिए हमें, क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए MySQL Installer for Windows, इस पे भी क्लिक कीजिए। अब देखिए करंट वर्जन 8.0.22 है। यहाँ पे इंस्टॉलर्स विजिबल है। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करते हैं, इसको डाउनलोड करते हैं। 2.5 MB का है बस। हमने क्लिक किया। अब यहाँ पे नो थैंक्स पे क्लिक कर दीजिए ताकि ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाए। अभी हमारा इंस्टॉलर डाउनलोड हो रहा है, ये हो गया डाउनलोड। अब इस पर हम एरो पे क्लिक करेंगे, यहाँ से ओपन पे क्लिक कीजिए। तब तक इसको मिनिमाइज कर देते हैं। यहाँ पे देखिए सेटअप टाइप आ गया। डेवलपर डिफॉल्ट पे करेंगे तो ये सारे इंस्टॉल हो जाएंगे, server, shell, router, workbench, connectors वगैरह। Server पे सिर्फ Server होगा, क्लाइंट पे सिर्फ क्लाइंट। और फुल पे देखते हैं क्या होगा। फुल पे Server, शेल, Workbench सब हो जाएगा। बट हमको कस्टम करना है तो हम कस्टम सेटअप टाइप पे जाएंगे, क्लिक कीजिए, नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए अब हम सेलेक्ट कर लेते हैं हमें क्या क्या इंस्टॉल करना है। यहाँ पे क्लिक कीजिए। सबसे पहले हम MySQL Server पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक कीजिए, एरो पे क्लिक कीजिए, ये राइट पे आ जाएगा, मतलब ये हमें इंस्टॉल करना है। अब इसको बंद करते हैं। एप्लीकेशंस पे गए, MySQL Workbench करेंगे। अब यहाँ पे क्लिक किया, फिर से एरो पे क्लिक किया। अब आगे जाएंगे लास्ट पे जो कि हमारा शेल है। यहाँ पे शेल पे क्लिक कीजिए, इसको यहाँ पे कर्सर रख यहाँ पे रखिए और यहाँ पे एरो क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे आ जाएगा। अभी तीनों हमें इंस्टॉल करने हैं। पहले इंस्टॉलर ये डाउनलोड करेगा, फिर इंस्टॉल करेगा। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब क्लिक करते देखिए रेडी टू डाउनलोड आ गया। तीनों पहले डाउनलोड होंगे क्योंकि इंस्टॉलर है। यहाँ पे सिर्फ आपको एग्जीक्यूट क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई तीनों प्रोडक्ट्स की, Server, Workbench और शेल की। अब देखिए दोस्तों इंस्टॉल हो रहे हैं।
दोस्तों देखिए तीनों प्रोडक्ट इंस्टॉल हो गए। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और देखिए रेडी टू कॉन्फ़िगर, नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए टाइप एंड नेटवर्किंग आ गया, ये पोर्ट नंबर होगा, बाकी सब ऐसे ही रहने दीजिए डिफ़ॉल्ट। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। ऑथेंटिकेशन मेथड आ गया, यूज स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रिकमेंडेड यही रखेंगे डिफ़ॉल्ट। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब देखिए आपको पता होगा कि बाय डिफ़ॉल्ट जो यूज़र होता है MySQL का वो रूट होता है, तो इसका पासवर्ड डालते हैं हम। ये देखिए हमने डाल दिया। अब यहाँ पे नया यूज़र ऐड करना है तो यहाँ से कर सकते हैं ऐड यूज़र से। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। देखिए विंडोज सर्विस, इसको डिफ़ॉल्ट रहने देते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब देखिए अप्लाई कॉन्फ़िगरेशन आ गया, एग्जीक्यूट पे क्लिक करना है, ये सारे कॉन्फ़िगर हो जाएंगे। Server भी स्टार्ट कर देगा, डेटाबेस भी इनिशियलाइज करेगा, सब कुछ कर देगा ये। एग्जीक्यूट पे क्लिक करते हैं। अब देखिए कॉन्फ़िगरेशन सेट होगी, the configuration for MySQL server was successful. अब फिनिश पे क्लिक करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीटेड, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गई। Start MySQL workbench and start MySQL shell आ गया। अब फिनिश करेंगे तो दोनों स्टार्ट हो जाएंगे। फिनिश करते हैं, क्लिक कीजिए। ये MySQL shell आ गया और ये हमारा MySQL Workbench आ गया। अब कनेक्ट करते हैं, इस पर क्लिक कीजिए। आपको याद होगा हमारा एक ही यूज़र था रूट, जो डिफ़ॉल्ट होता है। ये देखिए हमारा Workbench आ गया। अब हम क्या करेंगे, मिनिमाइज करते हैं इसको, स्टार्ट पे जाते हैं, CMD लिखते हैं, राइट क्लिक करते हैं, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। ये हमारा आ गया। अब हम उसी पाथ पे जाएंगे जहाँ MySQL install किया था। This PC C drive, यहाँ पे प्रोग्राम फाइल्स, यहाँ पे आपका होगा MySQL, चेक कीजिए ये रहा MySQL Server 8.0 और ये बिन, यही पाथ चाहिए। कॉपी कीजिए राइट क्लिक करके, इसी डायरेक्टरी में जाते हैं, इसको मिनिमाइज कर लेते हैं पहले। यहाँ पे जाइए, CD लिखिए, राइट क्लिक करेंगे तो पेस्ट हो जाएगा, मतलब चेंज डायरेक्टरी होता है CD का मतलब। एंटर करेंगे प्रेस तो वहीं पहुंच जाएंगे हम, ये हम पहुंच गए वहाँ पे। अब Server पे लॉगिन करते हैं, MySQL minus u, user हो गया root, minus p, enter press करेंगे तो पासवर्ड डालना होगा रूट का, हमने वहाँ डाला था, आपको याद होगा। पासवर्ड डालिए, अब एंटर प्रेस कीजिए। एंटर प्रेस करते देखिए Server स्टार्ट हो गया। अब यहाँ पे डेटाबेस देख लेते हैं कौन कौन से हैं बाय डिफ़ॉल्ट जो होते हैं। शो डेटाबेसेस, प्रेस एंटर। ये देखिए डिफ़ॉल्ट डेटाबेसेस आ गए। अब यहाँ पे डेटाबेस क्रिएट करते हैं। क्रिएट डेटाबेस कमांड होती है। डेटाबेस नेम अमित डीबी डाल देते हैं। एंटर प्रेस करते हैं। ये देखिए क्रिएट हो गया। अब इसको यूज़ कर देते हैं, use Amit DB, database change. अब यहाँ पे हम क्रिएट टेबल कमांड डाल के टेबल क्रिएट कर सकते हैं आसानी से। यहाँ पे टेबल नेम आ जाता है, कुछ भी डाल सकते हैं टेबल नेम आप। इसी तरह आप इसके अंदर कॉलम्स और उसके डेटा टाइप डालेंगे। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे हम डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं MySQL को। फिर हमने एक डेमो डेटाबेस क्रिएट करके भी देखा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल Amit Thinks को ज़रूर Subscribe कीजिए।